साथियों, ये सत्र में कोलसे पाटिल जी, डॉक्टर श्रीलम, जी जी पारिख जी और कुंदाताई भी आपके सामने भी बात रखेगी। ये बता दूं कि आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई। जब ये रिजल्ट आया था हम लोग कुछ घंटे तक शॉक थे, मगर कुछ घंटों में हम लोग ने लिखना शुरू कर दिया था हमारे फेसबुक और ट्विटर पे कि ये चोरी किया हुआ इलेक्शन है। ये सरकार, जो रवि भिलानी ने उसका नारा दिया था कि ये सरकार मोदी सरकार नहीं है, ये ईवीएम सरकार है। It is E V M electronic vote management से ये सरकार आई है। तो जो चौकीदार चोर का नारा था, राफेल में तो घोटाला में चोरी की थी, मगर पूरी की पूरी इस बार इलेक्शन की चोरी मोदी ने की है। उसमें से बात आई कि इसको कैसे निपटा जाए, क्योंकि एक स्टेट ऑफ शॉक था, राजनीतिक दल आपस में बात कर रहे थे, सामाजिक संगठन के लोग आपस में बात कर रहे थे कि इसका आगे कैसे लिया जाए। उसी दौरान कोलसे पाटिल जी, निरंजन टकले वगैरह ने कुछ इनिशिएटिव ले लिया था। प्रभाकर नारकर जी से बात हुई, जनता दल सेकुलर के वहाँ एक मीटिंग हुई थी और वहाँ जो साथी ईवीएम को लेकर इतने सालों से आगे बढ़ रहे थे, जैसे हमारे साथी रवि ने, वहाँ हम लोगों ने तय कर लिया है कि आंदोलन छेड़ा जाएगा और तीस तारीख को जब मोदी जी की स्वेरिंग इन सेरेमनी होगी, उसी दिन हम लोग सड़क पे आएंगे और हम लोग बोलेंगे कि हमको ये इलेक्शन मंजूर नहीं है, ये इलेक्शन पूरा का पूरा हैकिंग और मैनिपुलेशन हुआ है और हम लोग ये लड़कर रहेंगे। निरंजन टकले जी, जो इस देश के सबसे, मैं मानता हूँ कि सबसे ऑनेस्ट और करेजियस इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट है, उन्होंने ड्राफ्ट बनाया। उसके छत्तीस घंटे के बाद रवि और मुझे हज़ार से पंद्रह सौ फोन आए, नागालैंड से लेकर गोवा, कन्याकुमारी से लेकर पंजाब, सब जगह से हमको टेलीफोन कॉल आए। आम लोगों ने फ़ोन किया, संगठन के लोगों ने फ़ोन किया, राजनीतिक दल, मगर सभी किस्म के लोगों ने फ़ोन किया कि इस आंदोलन को लड़ना पड़ेगा और अगर इस देश को बचाना है तो ईवीएम को जाना होगा और वापस बैलेट पेपर पर हम लोग को आना होगा। ये स्पष्ट भूमिका से बात आगे बढ़ी। उसमें और एक भूमिका आई सामने कि लोग बोले कि आप तो लड़ेंगे मगर ये सरकार को पाँच साल कौन भुगतेगा। तो ये भी बात है कि अगर ये सुप्रीम कोर्ट में सिद्ध हो गया कि ये चोरी किया वो इलेक्शन है, ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और वीवीपैट मशीन्स का हैकिंग करके इलेक्शन हुआ है, तब जाके ये मोदी सरकार रद्द हो सकती है और नए चुनाव हो सकते हैं साथियों, ये भी संभावना है। उसके बाद हम लोगों ने एक पहल शुरू की। लोग हम लोग को जरूर बोल रहे थे कि हम लोग समझ चुके हैं कि मगर ये होता कैसे है, चोरी कैसे होती है, ये चोरी कैसे होती है। तो कुछ लोग हमारे बीच में से जो पहले से चिल्ला रहे, अभी से नहीं, दो हज़ार दो से कोई चिल्ला रहा है। हम जैसे लोग जब हरिप्रसाद को जब पकड़ा गया था तब भी हम लोग चिल्लाए थे कि वो कांग्रेस हो या बीजेपी हो, कोई भी राजनीतिक दल हो, सवाल उसका नहीं है, सवाल है free and fair transparent elections का। Hold the election on ballot paper, पूरी military, B S F, paramilitary forces को लगा दो, सीसीटीवी कैमरा लगा दो। टीएन सेशन एक व्यवस्था बना दी थी जहां से बैलेट पेपर भी इलेक्शन सही तरीके से हो रहे थे, जिसपे लोगों को भरोसा होगा। प्रॉब्लम यहाँ जो संकट देश पे आ रहा है जो संघ, Vishwas ji, Vishwas ji, Udgi ji, please hear it out. And I request everybody to hear, no talking between, नहीं तो ये wasting our time. So the point is that जो संकट आ रहा है, और आप और मुझे ये संकट पता है कि आम जनता ये पूरी व्यवस्था पे अपनी विश्वास खो रही है, उसके साथ राजनीतिक दल के आम कार्यकर्ता विश्वास खो रहे और आम लोग हमको बोल रहे कि जब आप लोग बोल रहे हो तो राजनीतिक दल क्यों नहीं बोल रहे। मगर राजनीतिक दल की भी एक रैशनल लॉजिक थी, हम लोग तुरंत बोलेंगे तो प्रॉब्लम होगा, हम सही टाइम पे आएंगे, आप जन आंदोलन को आगे बढ़ाइए, हम आपके साथ हैं। कोई भी राजनीतिक दल ने इस आंदोलन की ना चोट पहुंचाने की की है कोशिश, ना इस आंदोलन को कहीं गलत दिशा में लेने की कोशिश की है। सो the point being कि ये आंदोलन, इसमें जनसंगठन, सामाजिक आंदोलन के हमारे अलग अलग घटक या विश्वास उद्गी है जो पूरे के पूरे अलग अलग जो ट्रेड यूनियंस है उसके सहमति के साथ आज हमारे साथ बैठे हैं कि सभी ट्रेड यूनियंस इव्हिएम के विरोध में है और बैलेट पेपर पे आ चुके हैं। आज सुबह साथियों, भारतीय किसान यूनियन के जो राकेश टिकैत है, जो सबसे बड़े किसान आंदोलन उत्तर भारत के हैं, उनके तरफ से उनके नुमाइंदा का फोन आया कि राकेश टिकैत का भी भारतीय किसान यूनियन इव्हिएम के विरोध में है, बॅलेट पेपर के साथ। तो जो मास मूवमेंट्स है, मजदूर आंदोलन, किसान आंदोलन, सबके तरफ से ये भूमिका स्पष्ट हो चुकी है। और उसमें से ये आगे कैसे फिर आगे लड़, हम लोगों ने लड़ा। जब ये बौछार आया टेलीफोन कॉल्स का, तो हम लोगों ने तुरंत कोऑर्डिनेशन करके पंद्रह स्टेट में आज हमारे साथ साथियों जुड़े, सबका व्हाट्सएप ग्रुप चल रहा है और बहुत नॉलेजेबल किस्म की इंफॉर्मेशन एक दूसरे के साथ शेयर कर रहे हैं। दूसरा हम लोगों ने तय किया कि बंबई में हम लोग एक, पहले तो बंबई स्तर का था, मगर कुछ साथी बोले बंबई में कि उनको बुला लो, हम लोग तुरंत आ जाएंगे। तो अलग अलग राज्य के लोगों अपने खर्चे पे, किसी ने कुछ नहीं बोला हम लोग रहेंगे किधर, आएंगे कैसे, बोले कि हम लोग आ रहे हैं बंबई में। ये मतलब सोचो, मोदी को बीस दिन नहीं हुए, मगर एक राष्ट्रीय सम्मेलन इव्हिएम के विरोध में और ये इलेक्टोरल अथॉरिटेरियन डिक्टेटरशिप के विरोध में आज ये हो रहा है ये शहर में। ये बहुत ही ऐतिहासिक सम्मेलन हो रहा है और ऐसे ही सम्मेलन पूरे देश भर में होंगे। और हम लोगों ने आगे का कार्यक्रम इसमें स्पष्ट रखा है जो एक सत्र में होगा। आखिरी में इतना ही कह दूं साथियों कि लड़ाई बहुत स्पष्ट है। We do not accept the E V Ms any more, we want ballot papers, ये एक नारा है। The second is we are going to the Supreme Court and to the Election Commission. ये चोरी किया हुआ इलेक्शन है, ये इलेक्शन रद्द करो, री इलेक्शन करो, बैलेट पेपर करो। ये हमारे दो बेसिक डिमांड है।
उस लड़ाई को लेकर हम लोग साथ में बढ़ रहे हैं। And we are glad to see आज के जिस किस्म के साथी आज यहाँ बैठे हैं, हम लोग सभी को जानते हैं, कुछ लोग को नहीं जानते, मगर there are some wonderful people out here. सब संघर्षशील संगठन के लोग आए हैं और साथियों ये आगे लड़ाई बढ़ेगी। जी जी पारिक जी का आशीर्वाद है हमारे साथ, कोलसे पाटिल जी का आशीर्वाद है। कोलसे पाटिल जी ने दिल्ली में जाकर, जब दिल्ली में लोग नहीं हिल पा रहे थे, कोलसे पाटिल जी ने दिल्ली में जाकर चार स्टेट के साथियों को हिलाया है। आंदोलन उत्तर भारत में भी कोलसे पाटिल जी के कारण हो रहा है। डॉक्टर सुनीलम जो किसान आंदोलन के बड़े फिगर है, जो मध्य प्रदेश से आए हैं, उन्होंने कहा कि पंद्रह राज्यों की जिम्मेदारी मेरी, ये पूरा ईवीएम विरोधी आंदोलन ऑलरेडी उनके नेतृत्व में आगे बढ़ रहा है। और डॉक्टर सुनीलम जो किसान आंदोलन और मजदूर आंदोलन के के जो नेतृत्व कर रहे हैं, तो बहुत बड़ी ताकत आज हमारे साथ इस मंच पे है। भारत पाटनकर जी आए हैं, विश्वास उदगी जी आए हैं, ट्रेड यूनियन के बारे में मिलिंद रानडे जी आए हैं। I am sorry I don't know all the names, but बहुत सारे हमारे जो साथी अलग अलग राजनीतिक दल और जन संगठन के आए, पूरी फेमिनिस्ट मूवमेंट है, बहुत सारे नौजवान साथी बैठे हैं। We got a lot of power sitting in this room. तो आज का जो आज जो सत्र है उसमें से सिर्फ हम लोग ईवीएम की पूरी जो प्रॉब्लम है खाली वो तो समझेंगे, मगर ये आंदोलन की की रूपरेखा यहाँ से यहाँ का आंदोलन ये कैसे आगे बढ़ेगा वो भी आपको यहाँ से बोला जाएगा। आखिरी में मैं दो बातें कहूँगा कि महाराष्ट्र, झारखंड, सिक्किम और हरियाणा में जो चुनाव होने जा रहे हैं, पहला चुनाव महाराष्ट्र में है और यहाँ का जो बैटल ग्राउंड है वो महाराष्ट्र है। पूरे के पूरे देश का जो पहला बैटल ग्राउंड है महाराष्ट्र पे, और हमको लड़ाई यहीं लड़नी है और यहीं लड़ाई जीतनी है। That is where we are, that is how important this conference is. उसके बाद जो हम लोगों ने पहल सोची है, एक तो आज ये मंच से ये सेशन के अंत में हम लोग ईवीएम को तोड़ने वाले हैं और बोलेंगे कि ईवीएम क्विट India, ईवीएम से इस देश को मतलब निकालो, देश को बचाओ, वो काम होगा। एक पोस्टकार्ड कैंपेन की हम लोग शुरुआत करने वाले हैं। We are writing lakhs and thousands thousands and lakhs of postcard will go to Election Commission. यहाँ सभी बैठे हुए साथी की जिम्मेदारी है। इलेक्शन का घेराव, पार्लियामेंट का घेराव, ये सब प्लान्स की हम लोग आपके साथ तैयारी करेंगे। So we have thought this through. आपकी भी बहुत सारी इनपुट्स आएगी, मिलकर इस आंदोलन को बढ़ाएंगे। ये आंदोलन डिफिकल्ट नहीं है। मैं आपको आखिरी बात बोल दूं, मोदी ने अगर ये इलेक्शन दो सौ पचास साठ सीट में वो सेटिस्फाई हो जाता तो हम लोग कुछ नहीं बोल पाते। मोदी जी नेहरू जी के चक्कर में जाकर फंस गए, क्योंकि नेहरू जी का जो पूरा लेगेसी है वो मोदी उसको काउंटर करने की कोशिश है। तो जैसे नेहरू जी को बार बार मेजोरिटी मिली थी तो मोदी जी को भी मिलनी चाहिए। तीन सौ तीन सीट मिलने के बाद आम लोग बोल रहे हैं कि शौचालय बना से बनाने से तीन सौ तीन सीट नहीं मिलती, कुछ तो गड़बड़ है। Okay, so the point is people's eyes have awakened. आम लोग इस इलेक्ट्रल रिजल्ट को नहीं स्वीकार कर रहे। सवाल इतना ही है कि हम लोग प्लान बजाए बजाए योजना बनाए, जनता में जाए और जनता पे सड़क पे लाए। इतनी इतना कर लेंगे, ईवीएम जाएगा और मोदी भी जाएगा। धन्यवाद साथियों।